सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे लोग? I hope सारे लोग बहुत ही परफेक्ट होंगे। और आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो rapid sand filter के बारे में बात करने वाले हैं। तो let's see rapid sand filter क्या होता है। मैंने आपको स्लो सैंड फिल्टर के बारे में बताया था कि how slow sand filter works, ठीक है। तो मैंने आपको ये तो बता दिया था कि स्लो सैंड फिल्टर ऐसे काम करता है। अब जो मैं नेक्स्ट आपसे बात करने वाला हूं वो किसके बारे में बात करने वाला हूं, rapid sand filter के बारे में बात करने वाला हूं कि rapid sand filter कैसे काम करता है। और rapid sand filter के बारे में जब भी हम बात करेंगे तो कंपैरिजन में बात करेंगे कि हमने देखा था कि भाई स्लो सैंड फिल्टर ऐसे काम करता है और rapid sand filter ऐसे काम करता है। फिर आप, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप इस चैनल को देख रहे हो तो आप किसी ना किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होगे, तो हम कुछ डेटा ऐसे देखेंगे जिनको हम कंपेयर कर पाएंगे rapid sand filter के रेस्पेक्ट में, जिसमें स्टूडेंट सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं कि भाई अगर rapid sand filter है तो इतना साइज होना चाहिए, ये यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, है ना, हमारी डेप्थ जो होना चाहिए वो इतनी होना चाहिए, हमारी विड्थ इतनी होना चाहिए, ठीक है, हम जो भी लेयर ले रहे हैं वो कितना लेयर होना चाहिए, कैसे देख रहे थे, ये सारी चीज। तो लास्ट लेक्चर में आपने मेरे साथ देखा था स्लो सैंड फिल्टर, आज जो आप मेरे साथ देख रहे हो that is rapid sand filter. चलिए आइए शुरू करते हैं। तो मैंने बोला सबसे पहला concern is what is this rapid sand filter. तो अगर आपसे कभी भी कोई भी पूछता है कि what exactly rapid sand filter is, तो ऑब्वियसली आप उसको पहले डायग्राम बना के तो बताओगे नहीं, तो फिर कैसे बताओगे? तो मैंने बोला बहुत ही ईजी तरीका है, अगर आप उसके साथ कभी भी इन, इन चीज़ों के रेस्पेक्ट में बात करना चाहोगे तो मैंने बोला कि देखो अगर कभी भी rapid sand filter के बारे में बात हो रही होगी तो आप बोलेंगे it is a type of, ये क्या है, it is a type of, किसके बारे में बात करें, एक सेकंड दीजिए, <clears throat> ठीक है, it is a type of gravity filter. किसके हिसाब से बात करी, मैंने बोला it is a type of gravity filter. तो ये ग्रेविटी फिल्टर का ही टाइप है, ठीक है सर, ये बात तो मानी कि it is a type of gravity filter. So from where it is getting, ये अपना हेड कैसे लेता होगा? तो आपने बोला सर अगर इसको हेड लेना है, अपना वाटर हेड जो लेना, मतलब अगर इसमें से पानी पास हो रहा होगा तो कैसे पास हो रहा होगा? तो आपने बोला कभी भी अगर मेरे rapid sand filter से वाटर पास हो रहा होगा तो वो वाटर हेड की वजह से पास हो रहा होगा, whatever the head that has been provided over the surface, ठीक है, उस हेड की वजह से आपको पानी पास होते हुए दिखेगा। तो फिर now the question arises कि फिर आपको डिफरेंस क्या देखने को मिलता है एक rapid sand filter में और एक डिफरेंस क्या देखने को मिलेगा किस किस में। तो पहला आपके आपके पास क्वेश्चन है कि एक rapid sand filter में और एक स्लो सैंड फिल्टर में आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो rapid sand filter और स्लो सैंड फिल्टर में आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो मैंने बोला जब भी आप rapid sand filter के रेस्पेक्ट में बात करोगे तो आपके दिमाग में एक आइडिया आएगा, ठीक है। जब भी आप rapid sand filter के रेस्पेक्ट में बात करोगे तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि हाँ rapid, the word rapid itself represent कि हाँ आपका पानी बहुत तेजी से पास हो रहा होगा comparative to slow sand filter. क्योंकि जब मैंने आपसे स्लो सैंड फिल्टर के रेस्पेक्ट में बात करी थी तो मैंने आपको इस बात को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि जो भी पानी पास हो रहा होगा rapid sand filter से उस Rapid Sand Filter से पानी पास होने में समय कम लगेगा और आप एक लार्ज कम्युनिटी को सर्व कर पाओगे, ठीक है। तो आप बोलोगे यहाँ पे अगर Rapid Sand Filter के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो large community can be served, ठीक है, कि large community, large community can be served, ठीक है, तो लार्ज कम्युनिटी को सर्व कर पाएंगे, can be served, ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आ गई। मैंने बोला नेक्स्ट अगर मैं बात करूंगा कंपैरेटिव स्लो सैंड फिल्टर के रिस्पेक्ट में अगर मैं आपसे बात करूंगा तो आपने बोला कि small community can be served, only small community can be served, सिर्फ एक स्मॉल कम्युनिटी को ही हम सर्व कर पाएंगे, small community can be served, ठीक है, तो हम केवल एक स्मॉल कम्युनिटी को ही यहाँ पे सर्व कर पाएंगे, ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आ गई। मैंने बोला अगर इसके आगे बात करोगे, अगर आप Rapid Sand Filter के रेस्पेक्ट में बात करोगे तो आपको यहाँ पे आ, क्योंकि एक स्मॉल लार्ज क्वांटिटी को पास कर रहा था तो यहाँ पे filtration rate is quite high, है ना, क्योंकि हमने यहाँ पे बोला लार्ज कम्युनिटी को कैसे कर पाएगा, क्योंकि इसका फिल्ट्रेशन रेट जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है, फिल्ट्रेशन रेट इज हाई, है ना, आपको फिल्ट्रेशन रेट थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा। कंपैरेटिव अगर मैं स्लो सैंड फिल्टर की बात करूंगा तो यहाँ पे अगर मैं आपसे फिल्ट्रेशन रेट की बात करता हूँ तो फिल्ट्रेशन रेट इज लो, ठीक है, तो यहाँ पे फिल्ट्रेशन रेट इज लो, आपको यहाँ पे फिल्ट्रेशन रेट कम मिलेगा, ठीक है। तो ये ये कुछ बेसिक बातें थी जो मैंने आपको बताया कि जब भी आप ग्रेविटी फिल्टर में Rapid Sand Filter के रिस्पेक्ट में बात कर रहे होगे, ठीक है सर। सर क्या आप हमको बना के बताओगे, क्या आप हमको डायग्राम बना के बताओगे? मैंने बोला देखो <clears throat> अगर मैं यहाँ पे टू डी डायग्राम बना भी देता हूँ, वैसे तो मैं एक बेसिक टू डी डायग्राम आपके लिए ज़रूर बना देता, लेकिन अगर मैं बोलूंगा कि मैं आपको थ्री डी डायग्राम दिखाऊंगा तो आप लोगों को भी मजा आएगा, ठीक है। तो क्या आप सब तैयार हो एक थ्री डी डायग्राम देखने के लिए? एक थ्री डी डायग्राम आपको कैसा दिखेगा Rapid Sand Filter के रिस्पेक्ट में अगर मैं आपसे बात करूंगा तो बहुत ध्यान से देखिएगा कि मैं Rapid Sand Filter का थ्री डी डायग्राम दिखाने वाला हूं और मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने अपने पेड स्टूडेंट्स को भी ये थ्री डी डायग्राम नहीं दिखाया था, ठीक है, क्योंकि उस टाइम तक मैंने इसको ढूंढ नहीं पाया था, है ना। तो ऑब्वियसली मैंने इसको ढूंढा और जब मैंने देखा तो मेरे को लगा कि यार इसके थ्रू एक्सप्लेन करना इज लिट, कि अगर आप मैं इसको आपको इस डायग्राम को अगर मैं अपने इसके थ्रू एक्सप्लेन कर देता हूँ, इस थ्री डी डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर देता हूँ तो मजा आ जाएगा। तो चलिए आइए देखते हैं कि कैसे काम करता होगा, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं कि ये हमारा थ्री डी डायग्राम आपको कैसे देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पे आप लोगों के सामने इसको दिखा रहा हूँ। तो देखिए इस तरीके का आपको एक कंपोनेंट देखने को मिलता है। ये है आपका कौन, मैंने बोला ये है आपका Rapid Sand Filter, ठीक है। तो तैयार रहिएगा, एक एक करके बात करते जाएंगे। तो मैंने बोला ये अभी आपको किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये अभी आपको Rapid Sand Filter को, ये आपको क्या दिख रहा है, एक Rapid Sand Filter दिख रहा है, ठीक है। ये आपको एक Rapid Sand Filter दिख रहा है, ठीक है सर, माना इस बात को कि ये हमको Rapid Sand Filter दिख रहा है। अब इसमें ध्यान से देखिएगा मैं आपको क्या क्या बता रहा हूँ। तो मैंने बोला जब हम बात करते थे किसके बारे में, तो मैंने बोला जब हम बात करते थे स्लो सैंड फिल्टर के बारे में, है ना, जब हम बात करते थे स्लो सैंड फिल्टर के बारे में तो हमने बोला था कि स्लो सैंड फिल्टर में जो नीचे की लेयर होती है वो ग्रेवल की होती है, but that is just to support the, है ना, वो आपको किसकी देखने को मिलती है? मैंने बोला वो मेरे को ग्रेवल की लेयर देखने को मिलती है, बट वो ग्रेवल की लेयर क्यों होती है? तो आपने बोला वो ग्रेवल की लेयर मेरे को जस्ट सपोर्ट करने के लिए देखने को मिलती है। किसको सपोर्ट करने के लिए? तो मैंने बोला वो ग्रेवल की लेयर मेरे को सपोर्ट करती है सैंड को, ठीक है। वहां पे वहां पे कोई यूज नहीं था, वहां पे केवल कोई यूज नहीं था। अब यहां पे मैंने बोला कि ग्रेवल की लेयर की आपको जरूरत पड़ेगी, है ना, फिल्टरेशन पर्पस के लिए आपको यहाँ पे ग्रेवल की लेयर की जरूरत पड़ेगी। नेक्स्ट मैंने बोला ये जो ऊपर की लेयर दिख रही है इसको हम क्या बोल रहे हैं? मैंने बोला ये जो लेयर है अब आपकी, आपने बोला कि ये हमको सैंड देखने को मिलेगी। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये ग्रेवल की लेयर की थिकनेस कितनी कंसिडर करी जाती है, तो आप बोलेंगे कि सर ये जो ग्रेवल की लेयर है इसकी थिकनेस 60 सेंटीमीटर कंसिडर करी जाती है। मैंने बोला ये जो ग्रेवल की लेयर आपको देखने को मिलेगी इसकी थिकनेस आप कितनी कंसिडर करोगे? 60 सेंटीमीटर इसकी थिकनेस कंसिडर करोगे। मैंने बोला इसी की जगह अगर मैं सैंड की लेयर की बात करूंगा तो ये सैंड की लेयर में मैंने आपको बताया कि इसकी इसकी थिकनेस कितनी कंसिडर करोगे, तो 60 से 90 सेंटीमीटर के बीच में आप इसकी थिकनेस कुछ कंसिडर करोगे, ठीक है सर। मैंने बोला इसके वॉल्व्स की बात करते हैं तो आप देखोगे यहाँ पे आपको बहुत सारे वॉल्व्स आपको देखने को मिल रहे हैं। तो मैंने बोला ये है वन जो वॉल्व देखने को मिल रहा है जिसका नाम वन है, ये कौन सा वॉल्व है? तो आप बोलोगे ये हम इसको इनलेट वॉल्व बोल रहे हैं। मैंने बोला हम इसको क्या बोल रहे हैं? हम इसको इनलेट वॉल्व बोल रहे हैं। मैंने बोला हम इसको इनलेट वॉल्व बोल रहे हैं, ठीक है सर। मैंने बोला यहां से जो टू आपको दिख रहा है ये वॉल्व कहां लेके जा रहा होगा? तो मैंने बोला ये valve directly wash water gutter में जा रहा होगा। मैंने बोला अगर इस वॉल्व की बात करता हूं तो ऐसा मान लो कि ये वॉल्व डायरेक्टली कहां जाएगा, तो यहां पे एक वॉश वाटर गटर होगा, ये वॉश वाटर गटर में जा रहा होगा, ठीक है सर। ये भी बात हमारे समझ में आ गई कि ये कहाँ जा रहा होगा, वॉश वाटर गटर में आपको जाते हुए दिखेगा, वॉल्व नंबर टू। मैंने बोला वॉल्व नंबर थ्री की बात करूंगा अगर मैं आपसे, तो वॉल्व नंबर थ्री किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा? तो मैंने बोला ये भी तो वॉश वाटर गटर में ही जा रहा होगा, ठीक है, ये भी वॉश वाटर गटर में जा रहा होगा। और वॉल्व नंबर फोर की बात करूंगा तो आप बोल रहे हो कि ये कहाँ जा रहा होगा, आपने बोला ये डिसइंफेक्शन के लिए पानी को ले जा रहा होगा, मतलब पानी साफ होने के बाद यहां से पास हो रहा होगा, मतलब पानी साफ होने के बाद यहां से पास हो रहा होगा, ठीक है। तो आई होप ये ये डायग्राम से आपको कुछ बेसिक बातें समझ में आई होगी। अब हम यहां पे देख रहे हैं, <clears throat> अब जब हम यहां पे देख रहे हैं तो यहां पे बहुत ध्यान से देखिएगा, तो ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये जो गैप दिख रहा है आपको, यही है आपका इनलेट चैम्बर। मैंने बोला यही है आपका इनलेट चैम्बर, जिसके थ्रू आप क्या करोगे, यहां से पानी को पास कराओगे और यहां से साफ होने के लिए भेजोगे, ठीक है, जिससे आप पानी को पास कराओगे और साफ होने के लिए भेजोगे। चलिए आइए तो वीडियो को आगे देखते हैं और फिर देखते हैं कि क्या हो रहा होगा एग्जैक्टली, है ना, यहाँ पे क्या हो रहा होगा एग्जैक्टली। तो मैंने आपको एक सिस्टम बता दिया है हाउ एग्जैक्टली दिस वर्क्स, है ना, how exactly the rapid sand filter works, ठीक है। तो मैंने आपको एक सिस्टम बता दिया कि how exactly the rapid sand filter works. तो देखिएगा जरा, अब हम आगे बात कर रहे हैं जब आपसे, तो ये आपने देखा कि इसको हमने इनफ्लो बोला, यस इनलेट वॉल्व बोला या इनफ्लो बोला, बहुत बढ़िया।
मैंने बोला नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो ये देखो जो थ्री बता रहा है ये आपको wash water drain, two and three क्या है जो आपको वॉश वाटर गटर में लेके जाता है, ठीक है। टू और थ्री आपका वॉश वाटर गटर में लेके जाता है। मैंने बोला इसको रोकते हैं। फिर ये बता रहा है आपको यहाँ पे अगर फोर की बात कर रहे हैं, सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने बोला अगर शिट, मैंने बोला अगर मैं आपसे फोर की बात कर रहा था तो ये फोर आपको क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये फोर आपको रिप्रेजेंट कर रहा है, हम्म, तब तक मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, तब तक मैं आपको इसको मिटा देता हूँ, just give me a second, है ना। तो मैंने बोला इसको मिटा देता हूँ क्योंकि यहाँ पे हमारा वही आ रहा है, वैल्यूज ही आ रही हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं यहाँ पे अब क्या हो रहा होगा। तो यहाँ पे देखिएगा जब हमने बोला ये वन वन इनफ्लो को रिप्रेजेंट कर रहा है, फिर मैंने बोला यहाँ पे वन इनफ्लो, अरे चलो हाँ, तो मैंने बोला वॉल्व नंबर वन इनफ्लो को रिप्रेजेंट कर रहा है। वॉल्व नंबर टू और थ्री की अगर वो बात करेगा तो वॉल्व नंबर टू और three to wash water drain जा रहे होंगे, जो कि हमने यहाँ पे बना रखा है कि ये वॉश वाटर ड्रेन में जाना चाहिए। वॉल्व नंबर फोर की अगर मैं आपसे बात करूंगा तो वॉल्व नंबर फोर फिल्टर्ड वाटर है ये, जो कि डिसइंफेक्शन के लिए जाएगा आपका, है ना। तो वॉल्व नंबर फोर आपका डिसइंफेक्शन के लिए जाएगा, ठीक है। अब रोकते हैं इसको क्योंकि अब इसका वो चेंज हो रहा है, है ना। अब जब इसका वो चेंज हो रहा है, अब है ना सिनेरियो चेंज हो रहा है, तो अब आपको वॉल्व तो समझ में आ गए। अब इसको थोड़ा सा ऊपर से देखते हैं, अब इसको थोड़ा सा ऊपर से देखते हैं, है ना, क्योंकि मैंने आपको बोला था मैं थ्री डी डायग्राम यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा। तो मैंने बोला अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अब क्या हो रहा होगा, ये देखो, ये जो है आपका, ये है वॉश वाटर ट्रफ, सॉरी हाँ, ये जो आप दिख रहे हो यहाँ पे वॉश वाटर ट्रफ जो लिखा हुआ है आपको, ये वॉश वाटर ट्रफ क्या है, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना कि ये वॉश वाटर ट्रफ क्या है। तो देखो ये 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 जो पिक्चर दिख रही है आपको यहाँ पे rapid sand filter लिखी हुई, तो आप देख रहे हो ऊपर से ना एक पाइपलाइन डली हुई है जो कि ऊपर से ओपन है, एक पाइपलाइन डली हुई है जो कि ऊपर से ओपन है, सब जगह देखोगे ये पाइपलाइन डली हुई है जो कि ऊपर से ओपन है। तो ये है ये पाइपलाइन जो वॉश वाटर ट्रफ आपको लिखा हुआ दिख रहा है, ये ऐसा कर्विलीनियर मान लो कि ये एक पाइपलाइन है जो कि बीच में से काट रखी है और लगा रखी है ऊपर, है ना। तो ये आपको दिख रहा है यहाँ पे कभी भी पानी फ्लो होगा तो पानी इसमें आ रहा होगा, ये जो फोर्थ मैंने बोला है ये इसमें आ रहा होगा पानी आपका, ठीक है सर। तो चलिए आइए थोड़ा सा इसको और आगे ले चलते हैं, तो चलिए आइए इसको थोड़ा सा और आगे ले चलते हैं। तो मैंने बोला ठीक है, यहाँ तक तो आ गया हमको समझ में कि वॉश वाटर ट्रफ आपको इस तरीके से कुछ देखने को मिल रहा होगा। फिर से हम फिल्टर को थोड़ा सा देखते हैं टर्न करके। तो हमने जब फिल्टर को वापस से टर्न करके देखा तो ये देखो यहाँ पे, तो इसने बोला ये फिल्टर मीडिया है। फिल्टर मीडिया जो कि मैंने आपको बताया कि ये जो है नीचे की लेयर है वो आपको ग्रेवल देखने को मिल रही है और ऊपर की लेयर आपको सैंड देखने को मिल रही थी। अब जो मैं नेक्स्ट आपको यहाँ पे बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखना। तो अब जो मैं नेक्स्ट आपको बता रहा हूँ, इन्होंने बोला कि देखो नीचे ऊपर तो आपको पूरा देखने को मिला कि कैसा सिस्टम था, नीचे क्या था। तो नीचे इन्होंने बोला कि आपको ड्रेन देखने को मिलेगी। अब ये ड्रेन किस तरीके से काम कर रही होगी, तो मैंने बोला ये ड्रेन आपको किस तरीके से देखने को मिल रहा होगा, इसको मैं अभी आपको बना के बता दूंगा एक दूसरी शीट में कि ये ड्रेन कैसी होगी। तो देखो अगर मैं यहाँ पे बना के बताऊं कि आपको ये ड्रेन कैसे दिख रही होगी, तो ये ड्रेन कुछ इस तरीके से आपको दिख रही होगी। तो अगर मैं इसके ड्रेन के बारे में बात करता हूँ तो देखेगा यहाँ पे आपको एक सेंट्रल पाइप देखने को मिल रहा होगा जिसके अंदर पूरा पानी आ रहा होगा। ये है सेंट्रल पाइप और इसमें से यहाँ से आपको ये परफोरेटेड ड्रेन्स, अब ये देखना ध्यान से देखना मैं क्या बोल रहा हूँ। तो मैंने बोला इस तरीके की ड्रेन्स देखने को मिल रही है जो कि आपको वहां पे थ्री डी में माइट भी समझ में नहीं आ रही हो, लेकिन अगर टू डी के रिस्पेक्ट में अगर आप बात करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे हमने क्या किया है, सॉरी मैंने बोला हमने यहाँ पे क्या किया है, छोटे छोटे परफोरेशंस बना दिए, छोटे छोटे होल्स बना दिए इसमें। ये छोटे छोटे होल्स क्या करेंगे, मैंने बोला इन छोटे छोटे होल्स से पानी अंदर जाएगा, इन छोटे छोटे होल्स से पानी अंदर जाएगा और ये पानी कहाँ चला जाएगा, सेंट्रल ड्रेन में चला जाएगा। और मैंने बोला ये सेंट्रल ड्रेन में चला जाएगा। कुछ लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि ये सेंट्रल ड्रेन है। मैंने बोला इसी को बोलते हैं हम सेंट्रल ड्रेन, इसमें आता है पूरा पानी आपका जो भी फिल्टर से पास आउट होगा। और मैंने बोला ये जो ड्रेन्स आपको देखने को मिल रही है इसको हम बोलते हैं लेटरल ड्रेन्स। मैंने बोला ये जो दिख रही है आपको इसको हम बोलते हैं लेटरल ड्रेन्स, ठीक है। तो अब देखो लेटरल ड्रेन से पानी अंदर आएगा और किसकी तरफ जाएगा, सेंट्रल ड्रेन की तरफ आपका पानी आ जाएगा, ठीक है। लेटरल ड्रेन से पानी अंदर जाएगा और सेंट्रल ड्रेन की तरफ आ जाएगा। ये सिनेरियो आपको एग्जैक्टली देखने को मिलेगा, ठीक है सर। अब इसी को जब आपने फिगर में देखा, यहां पे देखा, तो अब ये यहां पे कैसे बात कर रहा होगा, तो देखो यहां पे मैंने बोला ये थी सेंट्रल ड्रेन्स और ये जो आपको साइड में पाइपलाइंस दिख रही है ये है लेटरल ड्रेन्स, ठीक है, ये है लेटरल ड्रेन्स, ठीक है। अब यहां पे जब हम पीछे साइड आते हैं, जब हम पीछे साइड आते हैं अपने अपने सेक्शन के rapid sand filter के, तो ये अब आपको वर्किंग दिखा रहा हूं मैं आपको। पीछे एक वॉल्व लगा हुआ है बैक वॉश वाटर के लिए, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ रहे हैं। तो यहां से पानी भरना स्टार्ट हुआ। अब देखो वर्किंग दिखा रहा हूं, ये पानी भर रहा है, भर रहा है पानी। कहां से पानी आ रहा है, वॉल्व नंबर वन से। ये वॉश वाटर ट्रफ से पानी गया, कहां जा रहा है अब ये वॉश वाटर ट्रफ से पानी, तो अब ये सिस्टम में जाना स्टार्ट होगा, ये मीडियम में जाना स्टार्ट होगा। तो ये पानी वॉश वाटर ट्रफ से जा रहा है आपका और ये नीचे की तरफ फैलने लग गया। और जब ये नीचे की तरफ जाने लग गया, जब पूरी आपकी वॉश वाटर ट्रफ भर गई है, तो अब ये नीचे की तरफ जा रहा है और ये क्या कर रहा है, इंप्यूरिटीज को साथ में रिमूव करते जा रहा है, ठीक है। ये क्या कर रहा है, साथ में इंप्यूरिटीज को रिमूव करते जा रहा है। तो पानी अब फुल हो गया है। अब ये पानी कहाँ जाएगा, जब ये इस फिल्टर मीडियम से पास हो गया है तो पहले लेटरल ड्रेन्स में जाएगा और लेटरल ड्रेन्स के थ्रू ये सेंट्रल ड्रेन्स में जाएगा, लेटरल ड्रेन्स के थ्रू अब ये कहाँ जाएगा, सेंट्रल ड्रेन्स में जाएगा। अब देखा आपने ये सेंट्रल ड्रेन फिल हो गई है, पूरी सेंट्रल ड्रेन फिल हो गई है। अब ये पानी कहाँ चला जाएगा, डिसइंफेक्शन के लिए चला जाएगा। तो वॉल्व नंबर फोर से हम इसको डिसइंफेक्शन के लिए कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके का सिस्टम आपको कुछ देखने को मिलता है। मैंने बोला इस तरीके का कुछ सिस्टम आपको देखने को मिलता है, जो मैंने अभी आपको एक थ्री डी डायग्राम यहाँ पे बताया, एक थ्री डी डायग्राम यहाँ पे बताया। अब मैं इसको टू डी में कन्वर्ट करता हूँ। अब आपको सारी बातें बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। मेरे को लगता है कि अब आपको सारी बातें बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी। तो मैं यहीं पे बनाता हूँ इसके लिए, ठीक है। तो मैं यहीं पे बनाता हूँ आपको इसके लिए एक टू डी डायग्राम मैं आपको यहीं पे बनाता हूँ। तो अब ये टू डी डायग्राम आपको कैसे दिख रहा होगा, तो ध्यान से देखिएगा। मेरे को लगता है कि अगर आपको एक बार थ्री डी सिनेरियो समझ में आ गया तो आपका टू डी सिनेरियो को तो आप फोड़ दोगे, टू डी सिनेरियो को तो आप बहुत आराम से निकाल दोगे। तो कैसे देखो जरा, यहाँ पे एक थ्री डी सिनेरियो को मैं आपको, सॉरी, अब मैं आपको एक टू डी सिनेरियो दिखा रहा हूँ कि ये टू डी सिनेरियो आपको कैसा दिख रहा होगा। तो मैंने आपसे कहा कि एक टू डी सिनेरियो की अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये कौन है, <clears throat> ये मेरा सेंट्रल पोर्शन है। मैंने बोला इसमें हम क्या करने वाले हैं, इसी में हम बनाने वाले हैं अपने, ये लीजिए, ये लीजिए। मैंने बोला दो ही बनाता हूँ, वैसे तो तीन ही बना लूँगा, चलो थोड़ा सा और खिसका लेता हूँ इसको, ठीक है। अरे यार जस्ट गिव मी सेक। तो मैंने आपसे बोला कि अगर मैं यहाँ पे, ये मेरी सेंट्रल ड्रेन है, ये देखो ये कौन है, ये मेरा मीडियम बन गया। अब मैंने बोला यहाँ से मैं बनाना चालू करूँ तो ये मेरी ग्रेवल लेयर होगी इसके ऊपर। तो इसके ऊपर आपको क्या देखने को मिलेगी, एक ग्रेवल लेयर देखने को मिलेगी। तो ये रही वो ग्रेवल लेयर, मैंने बोला ये रही वो ग्रेवल लेयर। इस ग्रेवल लेयर के ऊपर आपको सैंड लेयर देखने को मिलेगी। तो मैंने बोला ये रही वो सैंड लेयर, ओ सॉरी, मैंने बोला ये रही वो सैंड लेयर, ये रही वो सैंड लेयर। और इस सैंड लेयर के ऊपर हमने क्या बना दिया, एक वॉश वाटर ट्रफ बना दिया। मैंने बोला इस सैंड लेयर के ऊपर हमने क्या बना दिया, एक वॉश वाटर ट्रफ बना दिया। तो ये रहा हमारा वॉश वाटर ट्रफ। मैंने बोला ये रहा हमारा वॉश वाटर ट्रफ। तो आपने क्या देखा, आपने देखा कि कैसे पानी इन वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू एंटर कर रहा था, ठीक है। आपने देखा कि कैसे पानी इन वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू एंटर कर रहा था। मैंने बोला अब मैं यहाँ पे इनलेट चैम्बर बनाता हूँ आपका। तो अगर मैं यहाँ पे इनलेट चैम्बर की बात कर रहा था तो देखिएगा ज़रा, इस तरीके का कुछ सिनेरियो रहेगा। सॉरी, देखिएगा, मैंने बोला ये है मेरा वॉल्व नंबर वन, ये है मेरा वॉल्व नंबर वन, है ना, बहुत अच्छे से देखना, ये है मेरा वॉल्व नंबर वन। ये किसको बात कर रहा है, ये इनफ्लो की बात कर रहा है, पानी यहाँ से अंदर जा रहा होगा, है ना, ये इनफ्लो की बात कर रहा है, पानी यहाँ से अंदर जा रहा होगा। मैंने बोला यहाँ पे है आपका वॉल्व नंबर टू, जहाँ जहाँ जो जो वॉल्व लिख रहा हूँ उन वॉल्व को ध्यान से देखना। यह है वॉल्व नंबर टू। मैंने बोला यहाँ से ये जो लाइन थी, अब क्योंकि रुको जरा पेन से ही कर देता हूँ ना गायब इसको, तो मैंने बोला यहाँ से ओपन कर दो इसको, यहाँ से ओपन कर दो इसको। मैंने बोला ये है मेरा वॉल्व नंबर थ्री, अगर मैं यहाँ से बात कर रहा हूँ तो ये है मेरा वॉल्व नंबर थ्री, और मैंने बोला ये भी इसमें ही लगा देता हूँ, ठीक है, ये भी इसमें ही लगा देता हूँ। ये है मेरा वॉल्व नंबर थ्री, ठीक है, ये है आपका वॉल्व नंबर थ्री। ये किससे कनेक्टेड है, तो आपने बोला ये है मेरा वॉल्व नंबर थ्री, ये किससे कनेक्टेड है, तो आपने बोला ये मेरा वॉश वाटर गटर से कनेक्टेड है। मैंने बोला ये किससे कनेक्टेड है, तो ये वॉश वाटर गटर से, वॉश वाटर गटर से कनेक्टेड है, ठीक है सर। मैंने बोला वॉल्व नंबर फोर की बात करता हूँ अगर मैं, तो आपका जो वॉल्व नंबर फोर है वो यहाँ लगा हुआ है। मैंने बोला ये जो वॉल्व नंबर फोर है ये यहाँ लगा हुआ है, यहाँ से जो भी पानी आएगा वो किसके लिए जाएगा, डिसइंफेक्शन के लिए जाएगा। मैंने बोला यहाँ से जो भी पानी आएगा वो किसके लिए जाएगा, डिसइंफेक्शन के लिए जाएगा, ठीक है सर। तो यहाँ तक समझ में आ गया, इनलेट हो रहा है। मैंने बोला अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो इसकी जो हाइट कंसिडर करी जाती है, ये ग्रेवल लेयर्स की जो हाइट कंसिडर करी जाएगी। मैंने बोला ये जो ग्रेवल लेयर की हाइट कंसिडर करी जाएगी, इसको मैंने बोला कि आप कंसिडर करोगे सिक्सटी सेंटीमीटर। मैंने बोला इसको कंसिडर करोगे सिक्सटी सेंटीमीटर। फिर मैंने बोला ये जो सैंड लेयर है इसकी हाइट की अगर मैं बात करूंगा तो सिक्सटी से नाइन्टी सेंटीमीटर आप इसको कंसिडर करोगे, ठीक है, इसको सिक्सटी से नाइन्टी सेंटीमीटर कंसिडर करोगे। ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है इसको क्या बोल रहे हैं, तो आपने बोला इसको मैं वॉश वाटर गटर बोल रहा हूँ, सॉरी वॉश वाटर ट्रफ बोल रहा हूँ। उप्स, ये क्या हो गया, हाँ मैं इसको वॉश वाटर ट्रफ बोल रहा हूँ। तो पानी इसके थ्रू आपको आता हुआ और जाता हुआ दोनों तरीके से देखने को मिलेगा। अगर मैंने बोला कि इसकी डेप्थ को अगर मैं डी बोल रहा था, ये जो सैंड की लेयर थी इसकी डेप्थ को अगर मैं डी बोल रहा था, ये जो सैंड की लेयर थी इसकी डेप्थ को अगर मैं डी बोल रहा था, तो आप ये बोलोगे कि ये जो वॉश वाटर ट्रफ का टॉप मोस्ट पोर्शन है ये मैक्सिमम कितने डिस्टेंस पे होगा, तो आपने बोला ये maximum D by two distance पे आपको देखने को मिलेगा सैंड की हाइट से, ठीक है, maximum D by two distance आपको देखने को मिलेगा सैंड की हाइट से।
ठीक है। अब पानी को उधर भेज रहे हैं तो उधर कौन कौन होगा, तो मैंने बोला यहाँ पे आपको कौन देखने को मिलेगा। तो इस पानी को जब आपने आ, पास कराया है तो ये पानी जब पास होने के बाद कहाँ कहाँ जाएगा, तो हम इस पानी को दो जगह स्टोर करने की कोशिश करते हैं। एक तो डिसइंफेक्शन के लिए भेजा है आपने पानी को, एक साथ में आपने इसको एक साथ में आपने इसको कहाँ भेज दिया है, तो आपने यहाँ पे भेज दिया है वॉश वाटर स्टोरेज के लिए भेज दिया है, जिसको वॉल्व नंबर फाइव से आप रोक के रखोगे। तो ये किसके लिए गया है, वॉश वाटर स्टोरेज के लिए, वॉश वाटर स्टोरेज के लिए, ठीक है, वॉश वाटर स्टोरेज के लिए ये पानी गया है। फिर मैंने बोला कि एक और यहाँ से एक और पाइपलाइन जो कनेक्ट हो रही होगी वो किससे कनेक्ट हो रही होगी, तो एक वॉल्व नंबर सिक्स से कनेक्ट हो रही होगी ये पाइपलाइन, जिसको आपने बोला कि ये काय के लिए है, तो आपने बोला है हम यहाँ पे कंप्रेस्ड एयर को रखते हैं, ठीक है। आपने बोला ये वॉल्व नंबर सिक्स है, आप यहाँ पे कंप्रेस्ड एयर को रखते हैं, तो आप यहाँ पे क्या रखेंगे, कंप्रेस्ड एयर को रखेंगे, ठीक है सर। तो ये बात तो हमारे समझ में आई। तो अगर आप इस पूरे पूरे डायग्राम को देखोगे तो अब आपको समझ में आ रहा होगा। मैंने बोला यहाँ पे अगर कोई भी पूछ रहा होगा मेरे से, ये भी सोच रहा होगा कि सर लेटरल ड्रेन्स और सेंट्रल ड्रेन्स तो अभी मेरे को देखने को नहीं मिली। तो मैंने बोला ये जो ये जो है परपेंडिकुलर काइंड ऑफ थिंग जो दिख रही है, ये है आपकी लेटरल ड्रेन्स, ठीक है, ये है आपकी लेटरल ड्रेन, ये है आपकी लेटरल ड्रेन। और मैंने बोला ये जो आपको देखने को मिल रही है, मैंने बोला ये है आपकी सेंट्रल ड्रेन, ये कौन है, ये आपकी सेंट्रल ड्रेन। तो आपने लेटरल ड्रेन और सेंट्रल ड्रेन भी देख ली, ठीक है सर। अब ये आपका पूरा पूरा बन चुका है, अब ये आपका पूरा बन चुका है कौन, टू डी फिगर किसका, rapid sand filter का। तो मैंने बोला rapid sand filter का टू डी फिगर बन चुका है। अब मैं आपको बताता हूं, अगर आपने मेरे साथ वो वीडियो देखा इसके पहले वाला, तो अब आप चीजों को बहुत अच्छे से रिलेट कर पाओगे। तो समय आ गया रिलेट करने का, तो समय आ गया रिलेट करने का। तो देखो जरा यहाँ पे अब क्या हो रहा होगा। तो मैंने बोला सबसे पहले आप क्या करोगे, वॉल्व नंबर वन और वॉल्व नंबर फोर को ओपन करोगे। बहुत ध्यान से सुनना। <clears throat> सबसे पहले आप क्या करने वाले हो, मैंने बोला आप सबसे पहले valve number one and valve number four को ओपन कर रहे हो। वॉल्व नंबर वन कौन सा, ये रहा वॉल्व नंबर वन, और मैंने बोला वॉल्व नंबर फोर कौन सा, ये रहा वॉल्व नंबर फोर। तो यहां पे क्या हो रहा होगा, ये पानी जब आया तो सबसे पहले वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू फिल होना स्टार्ट हुआ। वॉश वाटर, ओ शिट, मैंने बोला वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू ये पानी भरना स्टार्ट हुआ, फिर ये सैंड से पास हुआ, फिर ये ग्रेवल से पास हुआ, और फिर ये लेटरल ड्रेन और सेंट्रल ड्रेन के थ्रू पास होके वॉल्व नंबर फोर से डिसइंफेक्शन के लिए चला गया। ठीक है सर। अब यहां पे पूरी प्रोसेस को अगर आप समझोगे तो आपको एक बात समझ में आएगी, वो क्या है, वो ये है कि देखो जब पानी पास हो रहा था तो मैंने आपको ये बोला था कि जब आप रैपिड स्लो सैंड फिल्टर के रिस्पेक्ट में बात करते हो तो स्लो सैंड फिल्टर के केस में आपको एक बात समझ में आएगी कि हम यहां पे, वहां पे हम फाइन सैंड पार्टिकल्स को रख रहे थे, यहां पे हम थोड़े से बड़े पार्टिकल को रखते हैं। और जब हम, क्योंकि ऑब्वियसली आपको पोर्स ज्यादा चाहिए क्योंकि आप ज्यादा पानी को पास कराना चाहते हो, तो जब यहां से पास होगा पानी तो जो इंप्यूरिटीज होंगी वो कहीं ना कहीं यहां, यहां, यहां सब जगह इकट्ठा हो जाएंगी। ये इंप्यूरिटीज यहां, यहां, यहां सब जगह इकट्ठा हो जाएंगी। अब ये जो इंप्योरिटीज़ हैं ये तो यहाँ पे इकट्ठा हो गई हैं और हमने क्या कर लिया, इसको वॉल्व नंबर फोर से पानी को तो पास करा लिया। अब ये पानी तो यूज़ करेंगे हम कम्युनिटी के लिए, ये पानी को तो हम यूज़ करेंगे अपनी कम्युनिटी के लिए, ठीक है सर। अब जब पूरा पानी साफ हो गया है तो वॉल्व को बंद कर दो, वॉल्व नंबर वन को बंद कर दो और वॉल्व नंबर फोर को बंद कर दो, वॉल्व नंबर वन और वॉल्व नंबर फोर को बंद कर दो, ठीक है सर। मैंने बोला कुछ पानी जब हम इसको साफ करा रहे थे तो कुछ पानी को हमने कहाँ भेज दिया, वॉल्व नंबर फाइव के थ्रू इस वॉश वॉश वाटर स्टोरेज में भी भेज दिया। जनरली कितना पानी लिया जाता है, तो आपने बोला जितना भी टोटल आपका डिमांड होगा, वाटर डिमांड, उसका 2.5 परसेंट आपने यहाँ पे वॉश वाटर स्टोरेज में सेव कर लिया होगा। उसका कितना, 2.5 परसेंट आपने वॉश वाटर स्टोरेज में सेव कर लिया होगा, ठीक है सर। तो अब ये वॉश वाटर स्टोरेज में भी आपका पानी सेव हो गया है। अब मैंने बोला कि अब आपको देखो, अब क्योंकि इंप्यूरिटीज यहाँ पे आ गई है, अब बहुत छोटे छोटे से पार्टिकल्स यहाँ पे आ गए हैं, तो नाउ व्हाट यू वांट, अब आप क्या करोगे, बैक वॉशिंग करने का समय आ गया है। अब क्या है कि बैक वॉशिंग करने का समय आ गया है, तो आप क्या करोगे कि यहां से जो भी पानी आया था, जो पास हुआ था, वो तो अब चला गया है। अब आपने सारे वॉल्व बंद किए, अब वॉल्व नंबर टू को ओपन कर दो, वॉल्व नंबर टू को ओपन करो, वॉल्व नंबर फाइव को ओपन करो और वॉल्व नंबर सिक्स को ओपन करो। इस प्रोसेस को बोलते हैं बैक वॉशिंग। मैंने बोला इस प्रोसेस को बोलते हैं हम बैक वॉशिंग, इस प्रोसेस को बोलते हैं बैक वॉशिंग, ठीक है सर। तो जैसे ही आपने वॉल्व नंबर टू को ओपन किया, वॉल्व नंबर फाइव को ओपन किया, वॉल्व नंबर सिक्स को ओपन किया, तो यहां से पानी वापस आएगा और साथ में कंप्रेस्ड एयर के साथ आएगा और ये पानी ऊपर की तरफ जाएगा। और मैंने बोला कि ये पानी क्या करेगा, ये पानी ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगा। अब जब ये ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगा तो एक सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये हमेशा किस में होना चाहिए, ये जो पानी ऊपर की तरफ जा रहा है वो हमेशा किस में होना चाहिए, बैक वॉश और wash water should always be in transition state. कभी भी टर्बुलेंट में नहीं होना चाहिए, लेमिनार में नहीं होना चाहिए, हमेशा किस में होना चाहिए, कभी भी टर्बुलेंट में नहीं होना चाहिए, लेमिनार में नहीं होना चाहिए, हमेशा किस में होना चाहिए ये, तो आपने बोला हम।
ठीक है, तो आपने देखा कि ये जो हमारा वॉल्व नंबर फाइव ओपन किया और वॉल्व नंबर सिक्स ओपन किया है, तो जब आप बैक वॉशिंग कर रहे हो, जब आप बैक वॉशिंग कर रहे हो तो आपने बोला कि ये बैक वॉशिंग के टाइम पे पानी क्या होना चाहिए, ऊपर की साइड जाना चाहिए। और आपने बोला ये किस में होना चाहिए, तो हमने ये भी बोला कि ये ट्रांजिशन स्टेट में होना चाहिए, क्योंकि अगर ये टर्बुलेंट स्टेज में रहा, बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि अगर ये टर्बुलेंट स्टेज में रहा तो आपको क्या देखने को मिलेगा, तो आपको ये देखने को मिलेगा कि यहाँ का जो सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाएगा और ट्रांस टर्बुलेंट स्टेट में ये क्या करेगा, यहाँ से पार्टिकल को ले जाएगा और अपने साथ वॉश वाटर ट्रफ में ले जाएगा। तो आप समझ गए हो कि जब भी ये बैक वॉशिंग हो रही होगी तो हमेशा आपको अपने पार्टिकल को, आपको अपने वाटर को किस में रखना पड़ेगा, ट्रांजिशन स्टेट में, पहली बात। दूसरी बात आपने ये बोली कि यहाँ से पानी जा रहा होगा, जा रहा होगा, यहाँ से पानी जा रहा होगा, और जब ये, क्योंकि ऑब्वियसली जब नीचे से आप पानी दे रहे होगे तो ये एक्सपैंड हो रहा होगा, है ना। तो मैंने आपसे क्या बोला कि आपका जो मीडियम है वो एक्सपैंड हो रहा होगा, आपका जो मीडियम है वो क्या हो रहा होगा, एक्सपैंड हो रहा होगा, आपका मीडियम जो है वो एक्सपैंड हो रहा होगा। ठीक है सर, आपका मीडियम एक्सपैंड हुआ। अब ये जब मीडियम एक्सपैंड हुआ है तो आपके ये जो पार्टिकल्स हैं ये इसमें जाने की कोशिश करेंगे, तो ये जो मैक्सिमम एक्सपैंड होता है आपके मीडियम का, वो मैक्सिमम एक्सपैंड कितना होगा, मैक्सिमम डी बाई टू के बराबर होगा, और आप हमेशा इससे ऊपर रखोगे अपने वॉश वाटर ट्रफ को। तो आपने बोल दिया कि मैक्सिमम एक्सपैंड होने का, मैक्सिमम एक्सपैंड होने का कितना वैल्यू हो सकता है, तो आपने बोला मैक्सिमम एक्सपैंड होने का जो वैल्यू है वो डी बाई टू तक हो सकता है, मैक्सिमम एक्सपैंड जो हो सकता है वो डी बाई टू तक हो सकता है। ठीक है सर, ये भी बात हमारे समझ में आ गई। अब यहाँ पे क्या होगा कि जब ये वॉश वाटर ट्रफ में ये पानी आया तो ये वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू क्या होगा, ये पानी आएगा यहाँ पे, और जब ये, सॉरी मैं इससे बनाता हूँ कि वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू क्या होगा, ये पानी कहाँ आएगा, तो वॉश वाटर ट्रफ के थ्रू ये पानी आएगा यहाँ पे, और ये पानी यहाँ पे आने के बाद ये वॉल्व नंबर टू आपने ओपन कर रखा था, तो इसके थ्रू जाके कहाँ चला जाएगा, वॉश वाटर गटर में चला जाएगा। तो आपने देखा कि वॉश वाटर गटर में चला गया आपका पानी, बहुत ही बढ़िया, यही तो हम चाहते थे कि पानी कहाँ चला जाए। अब आपकी सारी इंप्योरिटीज धुल गई है जो कि यहाँ पे आई थी, तो अब हो गया। तो valve number one, valve number four close कर दिया है, वॉल्व नंबर टू फिर फाइव सिक्स, वॉल्व नंबर टू फाइव सिक्स को भी क्लोज कर दो। अब अब समय आया है वापस से कुछ करने का, तो मैंने बोला अब क्या करो, अब क्या करो, वॉल्व नंबर थ्री को ओपन करो और वॉल्व नंबर वन को ओपन करो फिर से। तो वॉल्व नंबर थ्री को ओपन करो और वॉल्व नंबर वन को ओपन करो। तो जब आपने वॉल्व नंबर थ्री और वॉल्व नंबर वन को ओपन किया, तो जैसे ही आपने वॉल्व नंबर वन को ओपन किया तो आपको देखने को मिला कि ये पानी आया ऊपर से। अब ये पानी पास हुआ, लेकिन क्या आप पानी को डायरेक्टली यूज कर लोगे? नहीं सर। तो फिर क्या करोगे? तो मैंने बोला इस पानी को आप थोड़ी देर तक रहने दोगे, पानी को पास होने दोगे। क्यों सर? मैंने बोला पानी को इसलिए पास होने दोगे क्योंकि जब हम बात कर रहे थे किसके बारे में, जब हम बात कर रहे थे कि कैसे कैसे आप यहाँ पे ट्रीटमेंट परफॉर्म कर रहे हो, तो मैंने आपको एक बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट बताया था कि आपको वाटर को प्यूरिफाई करने का, जिसमें मैंने आपसे बोला था कि हम यहाँ पे वेट करेंगे कि जब तक यहाँ पे एक शिमुट्सडेक लेयर फॉर्म नहीं हो जाती, जब तक इसके ऊपर एक शिमुट्सडेक लेयर फॉर्म नहीं हो जाती, तब तक हम क्या नहीं करेंगे, जब तक यहाँ पे एक शिमुट्सडेक लेयर फॉर्म नहीं हो जाती तब तक हम पानी को पानी को यूज नहीं करेंगे। तो जब यहाँ पे एक शिमुट्सडेक लेयर फॉर्म हो जाएगी उसके बाद हम इस वाटर को यूटिलाइज करेंगे। इट्स शिमुट्सडेक लेयर का थिकनेस कितना होता है, तो आपने बोला कि सर ये 0.2 mm से लेके 1 mm तक आपको देखने को मिलेगा इट्स शिमुट्सडेक लेयर की थिकनेस। ठीक है, 0.2 mm से लेके 1 mm आपको शिमुट्सडेक लेयर की थिकनेस देखने को मिलेगी, जो अब की पानी यहाँ से पास होगा। और जब ये पानी यहाँ से पास होगा तो फिर हम इसको ड्रेन्स में लाके, यहाँ से लाके और तीन नंबर से पास करा के वॉश वाटर गटर में ले जाएंगे। तो हमने इसको क्या बोला, हम इसको वॉश वाटर गटर में ले जाएंगे। तो ये है भाई पूरी प्रोसेस किसके बारे में, rapid sand filter के बारे में। मैंने आपको इसको थ्री डी डायग्राम से भी बताया, मैंने आपको इसको टू डी डायग्राम से भी बताया। Now it is the time जब हम इनके बारे में ये कंपेयर करें, ठीक है, now it is the time जब हम इनके बारे में, इनके स्पेसिफिक डेटा के बारे में कंपैरिजन की बात करें। तो आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, whether it is GATE, whether it is engineering services या किसी भी एग्जाम के लिए, तो ये डेटा आप लोगों के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए आइए देखते हैं। तो मैंने आपको बोला कि यहाँ से अगर मैं बात कर रहा हूँ तो मैं एक एक डेटा को आपको बहुत अच्छे से डेप्थ में बता रहा हूँ, और ये कंपैरिजन बहुत रेयर आपको देखने को मिलेगा, एक साथ कहीं पे बहुत रेयर देखने को मिलेगा, तो मेक श्योर आपको ये बातें याद रहे। तो देखो जरा यहाँ पे जब हम बात कर रहे थे तो मैंने आपसे बोला <clears throat> साइज ऑफ फिल्टर वेरी, जो स्लो सैंड फिल्टर है, एक साइड आपका स्लो सैंड फिल्टर है और दूसरी साइड जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो रैपिड सैंड फिल्टर्स दिखा रहा हूँ। तो मैंने बोला एक साइड में आपको स्लो सैंड फिल्टर और दूसरी साइड में मैं आपको रैपिड सैंड फिल्टर्स को दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने बोला अगर मैं आपसे स्लो सैंड फिल्टर की बात करता हूँ तो यहाँ पे जो साइज ऑफ फिल्टर बेड है उसको कितना रखेंगे, तो मैंने बोला यहाँ पे जो साइज ऑफ फिल्टर बेड है वो वेरी करता है कहाँ से कहाँ तक, आपने बोला 100 मीटर स्क्वायर से लेकर 2000 मीटर स्क्वायर तक वेरी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला अगर मैंने, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने बोला आपको कि यहाँ पे कितना वेरी करेगा, तो साइज ऑफ फिल्टर वेरीज करेगा, ठीक है। थैंक यू यार Rahul, thank you so much. तो मैंने बोला साइज ऑफ फिल्टर बेड कहाँ से कहाँ वेरी करेगा, तो आपने बोला 100 मीटर स्क्वायर से लेके टू थाउजेंड मीटर स्क्वायर तक वेरी करेगा। लेकिन अगर आप साइज ऑफ फिल्टर बेड की बात करोगे कहाँ पे, rapid sand filter में, तो इसका जो साइज वेरी करेगा वो 10 मीटर स्क्वायर से लेके 50 मीटर स्क्वायर तक ही वेरी करेगा, ठीक है। तो वो कहाँ वेरी करेगा, केवल 10 मीटर स्क्वायर से 50 मीटर स्क्वायर तक ही वेरी करेगा, ठीक है सर। फिर मैंने बोला अगर filter medium of sand has, तो फिल्टर मीडियम सैंड के फिल्टर मीडियम में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, तो मैंने बोला यहाँ पे फाइनर सैंड ग्रेन्स देखने को मिलेंगे ऑब्वियसली। इसका जो इफेक्टिव साइज होगा, इसका जो इफेक्टिव साइज होगा, मैंने बोला इफेक्टिव साइज को हम डी टेन बोलते हैं। तो मैंने बोला ये जो आपको डी टेन इफेक्टिव साइज देखने को मिलेगा वो पॉइंट टू से लेके पॉइंट थ्री फाइव के बीच में देखने को मिलेगा, ठीक है, पॉइंट टू से लेके पॉइंट थ्री फाइव के बीच में देखने को मिलेगा।
मैंने बोला अगर इसके यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट की बात करूंगा तो 1.8 से लेके 3 के बीच में वेरी कर रहा होगा ये। और मैंने बोला अगर मैं यहाँ बात कर रहा हूँ इसके इफेक्टिव साइज की तो ये 0.35 से लेके 0.55 के बीच में वेरी कर रहा होगा, ठीक है। मैंने बोला अगर मैं इसकी थिकनेस की बात करूंगा तो इसकी जो थिकनेस होती है 90 से 100 centimetre, reduce not, not less than 40 centimetre by, by scraping. तो आपने ये बोला है कि जब आप स्लो सैंड फिल्टर लेते थे तो आप क्या करते थे कि आपकी सैंड की लेयर थी तो आप इसके ऊपर वाले पोर्शन को क्या कर देते थे, स्क्रैप करके निकाल देते थे, है ना। आप इस सैंड के ऊपर वाले पोर्शन को स्क्रैप करके रिमूव कर देते थे, स्क्रैपिंग से रिमूव कर देते थे। हाँ सर ये बात तो ठीक है। मैंने बोला लेकिन अगर इसी की जगह अगर मैं बात करता हूँ आपसे फिल्टर मीडियम फॉर सैंड के बारे में, rapid sand filter के फिल्टर मीडियम की बात करता हूँ, तो आप देखोगे यहाँ पे कि sand grains are slightly coarser, बड़े पार्टिकल देखने को मिलते हैं। इफेक्टिव साइज इसका 0.35 से 0.55 देखने को मिला। इसका जो था that is effective size is 0.2 से लेके 0.35, तो इसके साइज आपको बड़े देखने को मिले। यस, मैंने बोला नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं तो कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी जो है इसकी वो 1.3 से 1.7 देखने को मिलती है, है ना। सी यू जब बात करते हैं तो कोफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी का अगर पूछता है फॉर्मूला तो it is D sixty by D ten की जब हम बात करते हैं तो इसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ वेरी करती है, तो इसकी वैल्यू मैंने बोला है 1.8 से 3 के बीच में, और इसकी वैल्यू की अगर मैं बात करूँ तो ये कहाँ वेरी कर रहा है, 1.3 से 1.7 के बीच में, ठीक है। मैंने बोला थिकनेस जो होती है 90 से 110 centimetre reduce not less than 40 centimetre, ठीक है, नॉट लेस देन 40 सेंटीमीटर। आपने बोला इसकी जो थिकनेस है वो 60 से 75 सेंटीमीटर होती है, नॉट रिड्यूस्ड बाय वॉशिंग। तो आपने यहाँ पे तो खुद आप स्क्रैपिंग करके रिमूव कर रहे थे टॉप सरफेस को, यहाँ के लिए आपने बोला कि जब आप बैक वॉशिंग करोगे तो वो थिकनेस कम नहीं होना चाहिए, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है सर। मैंने बोला अगर मैं बेस मटेरियल ऑफ ग्रेवल की बात करता हूं तो उसका साइज जो होता है वो 3 से लेके गलत लिखा हुआ है 3 टू 65, अच्छा हाँ मैंने बोला अगर मैं यहाँ पे बेस मटेरियल की बात करता हूँ तो बेस मटेरियल मतलब ग्रेवल के बारे में बात कर रहा हूँ, तो ग्रेवल का जो साइज है वो 3 से लेके पैंसठ एम एम तक का सैंड यूज करते हो यहाँ पे, जिसकी थिकनेस 30 से 75 सेंटीमीटर होती है। यहाँ पे आपने बोला 2 से 50 एम एम जिसकी थिकनेस 45 से 60 होती है। मैंने बोला अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो स्लो सैंड फिल्टर में कोई भी कोएगुलेशन की जगह नहीं है, कोएगुलेशन से पानी करके नहीं लाओगे, प्लेन सेडिमेंटेशन से पानी लेके आओगे, प्लेन सेडिमेंटेशन टैंक से पानी लेके आओगे, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे बात करूंगा तो कोएगुलेशन से ला सकते हो पानी को, ठीक है सर। मैंने बोला under drainage system is provided only to receive filtered water. आपने बोला यहाँ पे मैंने एक अंडर ड्रेनेज सिस्टम दिया था ताकि मैं फिल्टर्ड वाटर को लेके आ सकूं। आपने बोला यहाँ पे under drainage system is provided to receive filtered water, ठीक है, साफ पानी को तो ले ही लिया, and also supply water for back washing of filter, है ना। तो बैक वॉशिंग करने के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, बैक वॉशिंग करने के लिए भी आपको यहाँ पे फिल्टर, सॉरी, आपको अंडर ड्रेन सिस्टम को रखना पड़ेगा। ठीक है सर, तो आपको यहाँ पे अंडर ड्रेन सिस्टम को रखना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने आपसे बोला एक चीज़ को बहुत ज़्यादा खास से नोट करिएगा, ये बात इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पे आपसे बोला कि जो रेट ऑफ फिल्ट्रेशन है आपका वो 100 से लेके 200 लीटर पर आवर पर मीटर स्क्वायर है। 100 से लेके 200 लीटर पर मीटर, लीटर पर आवर पर मीटर स्क्वायर है। और मैंने बोला अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे 3000 से 6000 लीटर पर आवर पर मीटर स्क्वायर, मतलब एक घंटे में, एक घंटे में एक मीटर स्क्वायर से ये कितना पानी साफ कर रहा है, 100 से लेके 200 लीटर। लेकिन अगर मैं इसकी बात करता हूँ, लेकिन अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ये 3000 से 6000 लीटर पानी साफ कर रहा है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ये 3000 से 6000 लीटर पानी साफ कर रहा है। ठीक है सर, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ method of cleaning is scraping to top layer, है ना। मेथड ऑफ क्लीनिंग क्या है यहाँ पे, स्क्रैपिंग है, ऊपर की 15 से 30 सेंटीमीटर की लेयर को हमने रिमूव कर दिया। और method of cleaning is agitation and back washing with और विदाउट कंप्रेस्ड एयर। तो कई बार कंप्रेस्ड एयर के साथ बैक वॉशिंग करते हैं, कई बार कंप्रेस्ड एयर के बिना भी बैक वॉशिंग परफॉर्म करते हैं। ठीक है, मैंने बोला यहां से बात करा तो amount of wash water is 0.2 to 0.6% of the filtered water. ठीक है, अमाउंट ऑफ वॉश वाटर जो आपको देखने को मिलेगा वो इतना देखने को मिलता है। पीरियड ऑफ क्लीनिंग 1 से 3 महीने में साफ करते हैं। It is very efficient in removing bacteria, बस, बस but less, less effective in removing colour and turbidity. तो आपका जो ये स्लो सैंड फिल्टर है ये कलर और टर्बिडिटी को इतने अच्छे से रिमूव नहीं कर पाता है। यहाँ पे मैंने बोला amount of back wash water is 2 से 5%, जिसको मैंने आपको 2.5% बताया था। आपने बोला इसकी जो पीरियड ऑफ क्लीनिंग है वो 1 से 3 दिन देखने को मिलती है और it is less efficient removal of bacteria. Obviously bacteria को ये कम रिमूव कर पाता है, लेकिन it is good for the removal of turbidity and colour. Colour और टर्बिडिटी को ये बहुत अच्छे से रिमूव कर पाता है, कलर और टर्बिडिटी को ये बहुत अच्छे से रिमूव कर पाता है। तो ये आपने देखा किसके बारे में, जब हम स्लो सैंड फिल्टर और rapid sand filter के बारे में बात कर रहे थे, जब हम स्लो सैंड फिल्टर और rapid sand filter के रिस्पेक्ट में बात कर रहे थे। ठीक है, तो this is how rapid sand filter and slow sand filter works. अगर आपको इसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन हम हर थर्सडे, हर थर्सडे ऐप पे एक क्लास होती है, हर थर्सडे आपको ऐप पे एक क्लास देखने को मिलती है, ऐप पे आपको एक क्लास देखने को मिलती है एवरी थर्सडे आपको ऐप पे क्लास देखने को मिलती है। टाइम वही रहता है, एट पी एम रहता है आपका टाइम। तो 8 बजे आपको ये ऐप पे क्लास देखने को मिलेगी, तो मेक श्योर आप अवेलेबल रहें। ठीक है, मेक श्योर आप अवेलेबल रहें। ठीक है, तो ये आपको देखने को मिलेगी ऐप पे। ठीक है, तो I think rapid sand filter हो चुका है। अगली जो बात करेंगे हम <clears throat> अगली जो बात करेंगे हम वो किसके बारे में बात करेंगे, मैंने बोला अगली जो बात करेंगे वो डिसइंफेक्शन के बारे में बात करेंगे। तो जो कल की क्लास में हम डिसइंफेक्शन देखेंगे तो मेक श्योर आप लोग अवेलेबल रहें और देखें कि डिसइंफेक्शन कैसे परफॉर्म होता है। ठीक है, तो till then bye bye, thank you so much. मिलते हैं आप लोगों से कल सेम टाइम पे 8 बजे। Till then bye bye.